Good morning, welcome to my blog दोस्तों। दोस्तों मैं हूं कालमेघ के खेत में और कालमेघ की जो फसल है दोस्तों काफ़ी दिनों तक कट नहीं पाई थी क्योंकि बहुत ही भयंकर बरसात हो रही थी और लास्ट तक बरसात होती रही और एंड में भी अभी भी बरसात का मौसम चलता रहा। अभी दो तीन दिन के लिए अभी तो खेत पूरा गीला पड़ा है। मैं कालमेघ के खेत पे हूँ, लेकिन फिर भी अब कटिंग करी है क्योंकि अभी दो दो चार दिन और छः सात दिन जो भी मानसून है, अभी मानसून साफ दिख रहा है। ऊपर तो बादल हो रहे हैं दोस्तों, ये देख सकते हैं, और सुबह सूरज निकल रहा है। तो सुबह सुबह का टाइम है और ओस भी गिर रही है, तो ओस से भी इसके पत्ते दोस्तों ख़राब होंगे। ओस से भी इसके पत्तों में थोड़ा कालापन आएगा, लेकिन बरसात से भी कालापन आया है। तो ये पूरे कालमेघ का तो पूरा प्लाट है दोस्तों। इस कालमेघ की फसल को हमने कटिंग कर दिया है। इसके अंदर दोस्तों कहीं भी बीज का कोई नहीं आया है, ऐसे सिर्फ फूल आए थे। पत्ते हैं दोस्तों, ये पत्ते जो इस प्रकार से इसके ग्रीन कलर के पत्ते हैं, ये पत्ते वहाँ पे इसको थ्रेसर में निकालने के बाद इसको मंडी में, नीमच मंडी में बिकता है। अभी तो इसका भाव बहुत ही डाउन देखने को मिला दोस्तों। काफ़ी किसानों ने इसको निकाल के बेच भी दिया है, तो वो इसका दो से ढाई हज़ार रुपये प्रति क्विंटल भाव उनका बिका था। अब दोस्तों हाँ, ये काफ़ी लेट हो चुका है, तो इसके पत्ते भी काफ़ी कम हैं और ग्रीनपन भी इसमें नीचे नीचे के जो पत्ते हैं वो काले भी हो गए हैं। बरसात के कारण जो नीचे के पत्ते हैं वो काले हो गए हैं और ऊपर जो इस प्रकार से माजरे आ चुके हैं, लेकिन इसके अंदर बीज नहीं हुआ है। तो इस प्रकार से ये बरसात लगातार होने से काफ़ी बहुत ही नुकसान हुआ है कालमेघ की फसल में। और कालमेघ का उतना बढ़िया जो बेस्ट पत्ते का जो पाला है वो बैठ सकता था, उतना अच्छा नहीं बैठेगा, जो कि पिछले वर्ष देखने को मिला था दोस्तों। तो बहुत ही ज़्यादा बरसात में इसमें काफ़ी नुकसान हुआ है। लगातार बरसात होती रही है, समय नहीं मिला है, इसको कटिंग करना पड़ता है, फिर इसको थोड़ा बहुत सूखने के बाद उसको बाद उसको थ्रेशर में निकालना पड़ता है। बाकी जो काम है दोस्तों वो पूरा शुरू से मैंने आपको वीडियो कालमेघ के बारे में पूरा ही बताया था। तो अब थोड़ा सा और है, आज के दिन में पूरा कटिंग हो जाएगा, उतना थोड़ा सा गहरा है, बाकी पूरा ये कटिंग हो गया है। तो इसको चार से पाँच दिन छः दिन का इसको धूप चाहिए। धूप के बाद ये जैसे ही यहाँ ही खेत के अंदर ही पड़ा पड़ा सूख जाएगा। लेकिन जो नीचे की ज़मीन है दोस्तों अभी भी वो गीली है और सुबह जो मॉर्निंग में ओस गिर रही है उससे इससे थोड़ा प्रभाव पड़ेगा। जो ऊपर ऊपर के पत्ते हैं वो दोबारा से थोड़े काले हो सकते हैं। तो ये इसका प्राइस जो है, मार्केट रेट है वो कम होता है। जैसे ही काला होता है तो बिल्कुल एकदम ग्रीन कलर का कालमेघ होता है, वो बहुत ही अच्छे भाव पर मंडी में बिकता है। तो दोस्तों मैं आपको बैक कैमरे से भी दिखा देता हूँ कितना कटिंग कर दिया है और किस प्रकार से इसके पत्ते हैं और कितना नीचे से काला हो चुका है। तो ये पूरा ही मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ, चलिए।
का टाइम है ये मॉर्निंग का, और ये देख सकते हैं आप पूरा कालमेघ की जो फसल है हमने कटिंग कर ली है। वहाँ पर जो है थोड़ा सा और कटिंग करना है। और ये इस प्रकार से ये जो पत्ते हैं इसके काले हो रहे हैं, तो ये बिल्कुल आप नज़दीक से देखेंगे दोस्तों तो ये पूरा जो है ये इस प्रकार से ख़राब हो चुका है ये। और ये जो कालापन इसके अंदर आया है इतना बरसात के कारण आया है दोस्तों, बाकी ये काल में ख़राब नहीं होता है। ये इस प्रकार से मैं आपको दिखाता हूँ पूरा, तो ये थोड़ा कालापन हो चुका है। बाकी जो ग्रीन कलर के हैं दोस्तों तो इस प्रकार के ग्रीन कलर के एकदम से इसमें पत्ते चाहिए, तो हमने इसमें जो छोटी छोटी कोरियाँ बना दी हैं। लेकिन जो ज़मीन है दोस्तों वो भी शुष्क है अभी तक। सुबह सुबह काफ़ी ओस पड़ रहा है, इसके ऊपर भी ओस गिरी हुई है, ये दोबारा से गीली हो गई है, तो इसमें थोड़ा इसके ऊपर प्रभाव पड़ सकता है। तो दोस्तों ये थी कालमेघ की फसल। इस प्रकार से कटिंग करके इसको थ्रेशर में निकाल के सीधे आप मंडी में ले जा सकते हैं विक्रय के लिए। तो दोस्तों इस प्रकार के वीडियो मैं लगातार आपको पहुंचाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।